जय हिंद सभी को। तो देखिए, सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हमको उस समय हुआ जो कि होली ऐसा खुशहाली वाला पर्व जो SSC GD 2018 का कैंडिडेट नहीं मना पाए अपने घर में, और वो अभी तक दिल्ली में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उनका यही मांग है कि हम सभी का जितना भी मेडिकल फिट कैंडिडेट हैं सबका ज्वाइनिंग हो जाए। लेकिन सरकार भी इतना चुतिया है कि सुनने का नाम ही नहीं ले रही है। समझ रहे हैं बात को? जिसको एक बार कुर्सी मिल गया उसके बाद फिर उसको क्या टेंशन है। यही फेरा है, समझे। सरकार बनने, हम पहले बहुत बड़ा मोदी भक्त थे, हम भी आप लोग के साथ 2018 से ही चल रहे हैं। और जितने भी SSC GD का कैंडिडेट हैं 2018 वाले, सबको याद होगा कि हम 2018 से लेकर के अभी तक उनके साथ में हैं और रहेंगे भी, ठीक है। भले उनका कुछ हो या ना हो, लेकिन आवाज़ तो सब दिन उठाएंगे। और एक बात सिर्फ हम उनको याद दिलाना चाहते हैं कि आप कितना भी कुछ प्रोटेस्ट कीजिए या नहीं कीजिए, एक बात याद रखिए कि जो भी आपका स्टडी है उसको रेगुलर बना कर रखिए। मानते हैं कि आपका एज ख़त्म हो गया है SSC GD के लिए, लेकिन आप अपने जीवन से हार तो नहीं सकते ना, और दुनिया में कुछ है कि नहीं, ठीक है। तो स्टडी भी अपना रेगुलर रखिए और प्रोटेस्ट भी कीजिए, काहे कि मैंने कि हमारे देश में विपक्ष मजबूत नहीं है। अगर यहाँ का विपक्ष पप्पू नहीं होता तो अभी हम लोग कहाँ रहते जानते हैं, बहुत हाई क्वालिटी में रहते। तो यहाँ सिर्फ सपना दिखाने वाला लोग है, उसके लिए करने वाला कोई नहीं है। इसी प्रकार से सब दिन से चलते आ रहा है। बात करते हैं SSC GD 2018 वाला कैंडिडेट, मतलब होली ऐसा पर्व समझे, जो कि सोचिए कि पिछले साल भी हमको याद है कि पिछले साल भी होली एकदम सब खुशी खुशी से मना रहा था, क्योंकि होली के समय में मेडिकल शायद चल रहा था या ख़त्म हो गया था, समझे। उसके बाद भी उतना दिन वेट करने के बाद भी जब स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं होता है तो वो होली क्या मनाएगा। होली कौन मनाता है? जो अंदर से खुशी रहता है, या जो दारू पिया हुआ रहता है, तो कुछ किसी प्रकार का कोई गम नहीं है, वही होली मनाता है। हम नहीं समझते हैं स्टूडेंट का दुख दर्द, क्या बीतता होगा, क्या खाता होगा, कहाँ रहता होगा। उतना दिन से सड़क पर स्टूडेंट है, लेकिन देख लीजिए सरकार का स्थिति, अभी कोरोना देख लीजिए, ये सब कुछ चाल है बॉस। आप लोग जिस दिन समझ आइएगा ना, सरकार गिर जाएगा, समझे। लेकिन अब जब सब कुछ सरकार के ही हाथ में है तो अब कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन एक बात याद रखिए, वही एक आदमी से पूछा कि यार सुनते हैं कि पूरा कोरोना आ गया है देश में, कैसे क्या होगा। वही आदमी बोला एक काम कीजिए ना, पूरा देश में जो है इलेक्शन करवा दीजिए, पूरे देश में चुनाव करवा दीजिए दो साल तक, कोई कोरोना नहीं आएगा। बोला कैसे? बोला देखिए कुछ दिन पहले बिहार में इलेक्शन था तो कोरोना नहीं था, अभी बंगाल में इलेक्शन है तो कोरोना नहीं है। जिस प्रकार से इलेक्शन ख़त्म होता जाएगा कोरोना आते जाएगा। तो एक काम कीजिए, पूरे में इलेक्शन चलवा दीजिए, कोरोना अपने आप ख़त्म हो जाएगा। तो ये सब नाटक ही है, समझे, कुछ नहीं है ये सब। और मेन बात है क्या जानते हैं, सरकार सोच रही है कि अपना ये जो देश है इसको एकदम विदेश बना दे, लेकिन अभी युवा का स्थिति नहीं देख रही है सरकार। युवा कहाँ है नहीं है, कैसे खाएगा। अभी लॉकडाउन मान लीजिए होगा तो सबसे ज़्यादा असर किसको पड़ेगा? जो लेबर कैटेगरी वाला को है। सरकारी नौकरी वाला को असर पड़ा है आज तक? चाहे वो ग्रुप डी स्तर का है, किसी को असर पड़ा है? इधर आलू का दाम बढ़ता है, उधर डीए बढ़ा देता है। प्राइवेट नौकरी वाला अगर बोलेगा अपना मालिक को कि सर ऐसा ऐसा बात है, मेरा भी वेतन बढ़ाइए, तो बोलेगा जाओ जाओ तुमरे तो लेबर ढेरी है, खटेगा मेरे यहाँ। तो बहुत बात है दोस्त, ठीक है, बहुत बात है। यही सब बात है कि आवाज़ आखिर उठेगा कैसे रे भाई। आप लोग उतना दिन से हैं, हम भी प्रयास कर रहे हैं कि आपका आवाज़ उठाएं, लेकिन कुछ काम ही नहीं हो रहा है। अच्छा आप ही सोचिए कि आपको हम बुला रहे हैं कि इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, आप देखिएगा तब ना, आप सुन रहे हैं मेरी बात को, लेकिन आप अनदेखा कर रहे हैं, ठीक है। वही चीज़ हो रहा है सरकार के साथ और हम लोग के साथ, आप लोग के साथ। अभी जवान और किसान जो मुख्य भूमिका निभाते हैं देश के लिए, अभी दोनों सड़क पे है, देख लीजिए क्या स्थिति है। तो इस प्रकार का देश आगे कहीं बढ़ सकता है? शुरू में मोदी कितना सुंदर लड़का था, मोदी आया सबको एकदम चेंज कर देगा, लीजिए ना अब मोदी सबको लूट लिया, क्या किया, सब कुछ प्राइवेट कर दिया साला। तो दोस्त देखिए घबराइए नहीं, जो भी हैं, जो जितना भी हम फिर से बोल बोल रहे हैं, जो भी SSC GD 2018 candidate हैं, जो भी मेडिकल फिट हैं और उनको लगता है कि उनका हक उनको मिलना चाहिए, क्योंकि आप लोग भीख नहीं मांग रहे हैं, ठीक है ना। और हम ये भी नहीं कर कह रहे हैं कि पढ़ाई लिखाई सब कुछ एकदम छोड़ दीजिए और आंदोलन करने लगिए, उससे भी कुछ नहीं होगा। आपके पास मोबाइल है, आपके पास सब कुछ है, आप हल्का फुल्का रिवीजन के तौर पर सब कुछ सरसरी निगाह से देखते रहिए कि अभी जो है मान लीजिए सब कोई फौज का नौकरी ही करता है या सब कोई सरकारी नौकरी करता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। नॉलेज आपके पास रहेगा, आप भूखले नहीं मरिएगा, एक बात याद रखिए। और जो भी कार्यक्रम चल रहा है कार्यक्रम चलाइए और नया नया चीज़ दिमाग लगाइए, कैसे क्या होगा नहीं होगा।
लेकिन वही है कि साथ देने वाला पूरा लोग नहीं मिलता है। कुछ लोग हैं जो अभी भी घर में हैं, वो सोच रहा है अच्छा चलिए हमारा ग्रुप प्रदर्शन कर रहा है तो हम भी सोचिए कि करिए रहे हैं, हम घर में हैं तो क्या हुआ, ठीक है। खाली लोग कमेंट में लिखेगा कि ऑल मेडिकल फिट को ज्वाइनिंग दो, लेकिन कैसे दो, कैसे दो? मान लीजिए आपका काम नहीं हो रहा है गांव में, आप अकेले गए हैं मुखिया के पास, वो बोलेगा जाओ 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 बाद में आना, घुमा देगा। लेकिन कल्पना कीजिए यही अगर आप पूरा गांव को ले जाते हैं अपना मुखिया के पास कि कैसे नहीं करोगे, तो मुखिया भी डर जाएगा साला, समझे। तो वही सिस्टम है, लेकिन क्या कीजिएगा, लोग जागता ही नहीं है। लोग भी महान है और सरकार भी दोगला है, यही स्थिति है। तो इस प्रकार के देश में किस प्रकार से जीना है वो आपको सोचना है। अब देखिए कुछ दिन पहले बात उठा, अच्छा मान लीजिए अगर ऐसा हो जाए, आप ही लोग सोचिए जो जो भी घर में है और मेरा बात सुन रहे हैं, हालांकि होली गाते गाते मेरा आवाज़ भी फंस गया है, लेकिन फिर भी टहलते बुलते सोचे कि वीडियो बना दें, कुछ जानकारी दे दें आप लोग को। जानकारी तो दोस्त कुछ है नहीं मेरे पास, लेकिन सिर्फ आप लोग ये ना सोचें कि हम आपका आवाज़ नहीं उठा रहे हैं इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं, कि हम आपको भूले नहीं हैं, क्योंकि आपसे हम तीन साल तक जुड़े रहे हैं और आप मेरा एक परिवार है, ठीक है। बाकी हमको किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, फालतू का बात हमको नहीं करना है। आप खाली एक बात समझिए कि अगर आप लोग चाह लीजिएगा तो सब कुछ संभव है, और नहीं चाहिएगा तो लास्ट में वही गुपचुप और चाट पकौड़ा बेचिएगा, समझे, कोई उपाय नहीं है। और पढ़ लिख लिए हैं आप लोग, लाज भी लगेगा कि अंडा कैसे बेचें, लेकिन लास्ट में बेचना पड़ेगा दोस्त, परिवार चलाना है आपको, ठीक है। इसलिए अपना हक का लड़ाई लड़िए और जो भी हैं जाइए शामिल होइए, बाद में रिजल्ट देखा जाएगा। आप लोग तैयारी करते हैं क्या सोचते हैं कि पास हो ही जाएंगे, कि तैयारी करते हैं, उसी प्रकार से सोचिए, ठीक है। फिर समय मिलेगा बात करेंगे, धन्यवाद।